हमारे साथ राज्यसभा सांसद उत्तर प्रदेश के प्रभारी संजय सिंह जी हैं। सर, बताइए कि क्या ज़रूरत पड़ गई इस तरीके से तिरंगा शाखा लगाने की, कहाँ आपको लगा कि अब इसकी ज़रूरत?
देखिए, ऐसा है कि भारत की आन बान और शान, हमारा तिरंगा जो है वो हम सब के लिए एक गर्व और गौरव का प्रतीक। उस तिरंगे के सम्मान में शाखाएं अलग-अलग जगह पे आयोजित करके हम लोग देश के महापुरुषों के विषय में चर्चा करेंगे। जरूरत इसलिए पड़ गई जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, क्योंकि आज राष्ट्रवाद के गलत मायने लोगों को समझाए जा रहे हैं, देशभक्ति के गलत मायने लोगों को समझाए जा रहे हैं। देशभक्ति क्या है, हमारे महापुरुषों का सपना क्या था भारत को लेके, भारत का संविधान क्या कहता है, इन सारे बिंदुओं पर चर्चा होगी इस शाखा में। और हम इस देश के लोगों को ये बताना चाहते हैं कि ये ये राष्ट्र बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के संविधान से चलेगा, तिरंगे के सम्मान से चलेगा। ये किसी नफरत के बीज बोने से ये देश आगे नहीं बढ़ेगा। तो तिरंगा शाखाओं में आ, मैंने आज हेल्पलाइन भी इसके लिए जारी की है, double eight zero five three two double eight zero five, ये हमारी हेल्पलाइन होगी, यही व्हाट्सएप नंबर होगा।
सर, आप यहाँ पर
और सारी तिरंगा शाखाएं अभी इंडोर होंगी। एक जुलाई से इसकी शुरुआत होगी। छः महीने में हम लोग इसको दस हजार तक इसकी संख्या करने की चेष्टा करेंगे। और संडे टू संडे ये शाखा अभी फिलहाल आयोजित होगी, हर रविवार को ग्यारह बजे।
सर आप यहाँ पर तिरंगा के सम्मान की बात करते हैं, लेकिन अगर पंजाब की बात करें तो अमृतसर में कल जिस तरीके से खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, वो भी पुलिस की मौजूदगी में।
देखिए, ऐसा है कि हम आपको बहुत स्पष्ट रूप से कहना चाहते हैं कि हर एक पंजाब का नागरिक हो और इस देश का नागरिक हो, देश से उसको प्यार है। जहां तक हमारी सरकार का प्रश्न है, पंजाब की सरकार का प्रश्न है, हम लोग ईमानदारी से जनता के लिए वहां पर काम कर रहे हैं और करते रहेंगे। हमको देशभक्ति, राष्ट्रवाद, सच्चे धर्म की परिभाषा ये किसी से सीखने और जानने की आवश्यकता नहीं है।
उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था की अगर बात करें, जिस तरीके से कानपुर को दहलाने की कोशिश की गई, क्या कहेंगे आप उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था?
कानपुर में जिस जिन्होंने भी दहलाने की कोशिश की, जिन्होंने भी दंगा फसाद करने की कोशिश की, किसी भी समुदाय के हों, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। इसी सरकार ने जवाब दिया है पार्लियामेंट के अंदर, भाजपा की सरकार ने चौंतीस सौ दंगे हुए हैं चार साल में। कैसे हुए हैं दंगे, कौन इसके लिए जिम्मेदार है? कश्मीरी पंडितों की हत्याएं हो रही हैं, कौन इसके लिए जिम्मेदार है?
तो ये बातें तो स्पष्ट होनी चाहिए।
जिस तरीके से यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति,
और तिरंगे की बात अगर आप कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी कह रही है हम तिरंगा बदल देंगे। इनका एक मंत्री है के एस ईश्वरप्पा कर्नाटका का, 40 परसेंट कमीशन लेते हुए पकड़ा गया था, 40 परसेंट कमीशन, और वो कह रहा है कि अब तिरंगा भारत का झंडा नहीं होगा, भगवा होगा भारत का झंडा। तो आप भारत का तिरंगा ही बदल देंगे? इतना साहस हो गया आप में? इसलिए इन तिरंगा शाखाओं की जरूरत है।
लेकिन सर देश में जिसमें देश का प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति कानपुर में थे और ठीक उससे पहले इस तरीके की घटना का अंजाम देना, कानून व्यवस्था आखिर क्या है?
तो कानून व्यवस्था है किसके पास? भारतीय जनता पार्टी के पास है, योगी जी के पास है। कौन चुस्त दुरुस्त करेगा कानून व्यवस्था को? किसकी जिम्मेदारी बनती है? छोटी छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहा है, कौन जिम्मेदार है इसके लिए? गैंग रेप की पीड़िता के साथ थानेदार रेप कर दे रहा है ललितपुर के अंदर, पुलिस वाले घुस के चंदौली में एक लड़की को पीट पीट के मार दे रहे हैं, बागपत में एक परिवार जहर खा के पुलिस के उत्पीड़न के कारण मर जा रहा है। कौन इसके लिए जिम्मेदार है? उत्तर प्रदेश की हालत के बारे में कोई चर्चा करता है? तीन दिन की बेटी एक अस्पताल में महोबा के अंदर चींटियां नोच के खा गई, उसको जान चली गई। फंसा रखा है पूरे प्रदेश को जाति धर्म में। तीन दिन की बच्ची चींटियों ने खा लिया उसको। यह हालत है प्रदेश की।
ये थे यूपी प्रभारी संजय सिंह। इनका साफ तौर पर कहना है कि तिरंगे का सम्मान करते हैं, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर कानपुर में दंगा इस तरीके से कराया गया उसको लेकर कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था सरकार को घेरा जा रहा है। कैमरामैन बीरेन्द्र के साथ राजकुमार सिंह, R9 News, लखनऊ।